Hello everyone, welcome to Electrical Engineering Games Cues. आज का सेशन में हम लोग UP Metro के लिए important MCQs को discuss करने वाल है. देखिए, इसका exam का date है, 17th of April को उसका examination होने वाल है. इसका admit card भी out हो चुका है और काफी अच्छा response मुझे मिला है, काफी जादा मुझे request रही इस particular session को बनाने के लिए. इस लिए हम लोग priority session पे, priority basis पे हम लोग इस session को आज contract कराने वाले है. आज कर सेशन में हम आपको important MCQs और उसके concepts को बताने वाल हो, जो कि आपके आने वाला examination UP Metro के लिए काफी ज़्यदा useful रहने वाले है. और ये session आपको आपके examination से पहले ज़रूर देकर जाना होगा. तो ट्राइक जो है हम लोग solid state type of switches में यूज नहीं करते, option B इस question का correct answer था, और इस question का correct answer दिया है, उन top 10 students के नाम है, अक्षे मोरे, electrical दीपक, अनिता जामलिया, विकास उगाले, स्मीता सुनवाले, और अगर आप भी चाहते हूँ कि आपका नाम है मेरे next session में लो, तो session को end तक देखना है, session के end में जो भी मैंने question पूछा है, उसका correct answer आपको में comment box में comment करना होगा, तो चलि हम लोग आज के session को शुरू करते हैं, but before that मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ अभी अभी हमने आज रिसेंटली राजस्तान के लिए नॉन टेकनिकल चैनल कोजिफा के लिए काफी अच्छा में response मिला हमारा ये राजस्तान जीकर का जो हमारा special session था राजस्तान state electricity board examination के लिए क्योंकि आपको पता है वहापर राजस्तान के लिए 48 plus questions आपको पुछ जाने वाला है सिर्फ राजस्तान के उपर तो इसलिए हमने session अलड़ी upload किया था राजस्तान का राजस्तान जीके करके राजस्तान का जो पार्ट वान है ठीक है इसमें हमने कुछ questions cover up किये राजस्तान से लिए टोटली राजस्तान के जो स्टेट से लिए इंपोर्टन न्यूज्स है वह हमने हुआ पे कवर किये और पार्ट तू में भी important current affairs हमने कवर किये जो कि आपके आने वाले examination राजस्तान बेल को क्लिक करें जो भी sessions आपको upload कराते उसका notification आपको मिल जाते और कोई भी को दिक्कत आती तो प्लीज हमें कमेंट करते चलिए काफी सारे जो series है जैसे हमारी होगी RACB की महामेट्रों की यह सारे series हम लोग continue करेंगे बट यह priority boxes मैं आपको session provide करा रहा हूँ ठीक है आप करेंगे जो सारे students का है जो भी experience है different states है ठीक हम लोग try करते हैं आपको कि जो में आपको questions का वारप कर रहा दो important questions हर एक important questions के लिए दिखिये यह session सभी students refer कर सकते electrical engineering से बट मैं कुछ-कुछ session जो हमारे particular state wise क्यों capture करता हूँ क्योंकि हमने जो analysis किया रहता है previous year के उसी तरीके से ह आपको आने वाले examination के लिए वो फाइदे मंदर हो जिस तरीके से के आपको पता होगा ससी जीए का examination का कुछ दायरा रहता है उसका कुछ examination pattern रहता है ठीक है इससे लिए हम लोग ससे जीए के different session मनाते हाला कि सारे session जो हम लोग upload करते electrical engineering हम स्क्रेस पर वो आपको definitely काम है रहते ह हमारा एंडेक्टर है जिसमें जिसका वालुए एक हेंडेका और वो करन्ट कितना कर रहा है तो इसमें कितना energy stored होगा तो यहां में पूछा गया देखिए यहां पर टू वाट्स और टू जूल्स तू फोर वाट्स और फोर जूल यहां पर चार options है आपको पता होगा energy stored है हम लोग कैसे लिखाते है एल इस इक्वस्टू हाफ एल आए स्क्वर एल जो गहां इसका इंडेक्टन सोगे और आए जोगा इसमें से करेंट वह जो फ्लो होता है वो करेंट तो हमेरे पास टू एंपर स्करिवन है ठीक है तो वन बाइट टू इसको हम लोग रिज़ कर दे इसमें क्यों का वान बाइट टू मल्टिप्लाइट वाइल का वालियू कितना है वन एन आइस क्वर्ट थैटमीस टू इंटू टू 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 से टू एगा पर कैंसल आट हो जाएकब ओगे आगे का स्क्वर इसलिए तो हमारे पास तू जू जू इसका करेंट राज़ ठीक है कापसिटेंस मल्टिप्लाइट बाइट वोल्टेज का स्क्वर ध्यान में रिखियो देखते हमारा नेक्स क्वेशन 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 नम्बर टू तो स्क्वेर वेफोर्म ऑफ करेंट हैस अ फॉलोविं रिलेशन बिट्वीन आरेमेस वैल्यू एंड एवरेज व जाएगा ठीक है आरेमेस वैल्यू जो करेंट रहती है इकोल रहती हमारे अवरेज वैल्यू से ओप्शन सी स्कूशन का करेंट इंसर अगे दिखिया पे स्क्वेर का कुछ इंपोर्टन फैक्ट्स अन फिगर नापको बता तो जिसका अरेमेस वैल्यू का फैक्टर कितना र राखेगा जो बेसिक से कुशन से दिखिए है आप फॉर्म फैक्टर काफी बार एक्जामनेशन पूछाते है यह पहले तो साइन वेके लिए ध्यान में रखेगा ट्रैंगुलर के लिए स्क्वेर वेके लिए क्लिए पूछ जाता है और सॉर्टूथ वैव के लिए यह आप questions को one by one attempt करने की कोशिच करेगा examination में ठीक है एक एक question आपको अपको selection easily हो सके देखते हैं अभी मारा next question question number three two numbers of 500 ohms and one wet registers are connected in a parallel their combined resistance and a wattage rating will be simple है इसका equation में ना जाते हो है मैं आपको बता दो आपकी आपके आपके पास phase है और एक न्यूट्रल है ठीक है दो देखिए आपके घर के जो भी load है उसका हम लोग रेस्टन्स करते हैं दो रेजिस्टन्स करनेक्ट है उसका जो ओमिक वैल्यू है वह हमारा 500 ohms का 500 ओमस को ठीक है और इसका वन वैट कर इस वन वैक कापसिटी इसका भी वन वैट का ठीक है तो यह पैरलेल में चनिक्ट होने के कारण आपको बैदा तो इसकाक एक्विलन रेस्टन्स का हाफ अब जाता है मैं अब 250 ohms का यहां पर 250 ohms चाहिए था और हमारे पास अभी power consumption पूछा गया था power rating हो जाएगा हमारा 2 watts simply इसके addition हो जाएगी क्योंकि यह parallel में connected जितना हम लोग एड़ आप करेंगे उतना हमारा उसकी sum up होते चाहिए वाइटेज रेटिंगे तो option बी इस question का correct answer आजाएगा ठीक है that means 250 ohms 2 watts will be correct answer in this case यहां पर 250 ohms चाहिए था आयो बाप consider कर लोगे देखते अभी हमारा next question question number 4 a long uniform coil of inductance 2L and associated resistance of 2R ohms is a physically cut in two exact halves which are rewound in a parallel the resistance and inductance of the combination r long uniform coil है जिसका inductance है twice cell और उसका resistance है twice r ohms उसको दो exact half में cut किया तो उस case में जो resistance और inductance उस combination का क्या रहेगा तो यह काफी important है ध्यान में रहेगा तो वो हमारा r by 2 हो जाएगा resistance और l by 2 हो जाएगा हमारा inductance तो option c is question का correct answer आपको पता होगा resistance हम लोग कैसे mention करते है रो l by a a क्या होगा area l होगा उसका length और रो होगा हमारा resistivity उसी तरह कैसे inductance का हम लोग कैसे लिखते है l is equals to mu n square a by l यह सारी चीज़े ध्यान में रहेगते होगे that means जो l हमारा directly proportional रहते है n square by l से तो option c is question का correct answer था देखते हमारा next question question over 5 the power transformer is a constant देखे यह power transformer यह क्या है एक हमारा constant flux device है ठीक है तो it is a primary main flux device option c is question का correct answer था तो power transfer is a constant flux device क्योंकि यह follow करता है हमारा lenses law यह हमारा lenses law को follow करता है क्योंकि उसमें होता क्या जितना हमारा change होता है flux density ठीक है loading करने के अगा न सेकंडेरी पे ठीक है उतना ही हमारा magnetizing current draw होता है और magnetizing current draw करता है और proportionally primary winding से तो जो net fluxes रहते है इसमें वो हमारे constant रहते है ध्यान में रिकेगा that means the power transformer is a constant primary main flux device option c is question का correct answer आ जाएगा the next question is question number six for a slip ring induction motor if the supply voltage is changes by 5% it will produce approximately change of dash percent in rotor torque important question है ध्यान से देखे है एक slip ring induction motor है अगर हमारा supply voltage change रहता है 5% से increase हो जाता है ठीक है वो किससे proportional होता है directly proportional to the square of voltage ठीक है that means torque is directly proportional to the square of voltage यह हमारा induction machine में रहता है तो हमारा supply voltage रहता है change in 5% तो इसको हम लोग divide करते है 100 से 0.05% आ जाएगा ठीक है 0.05 ठीक है तो जो टॉर्क हो जाएका directly proportional हो का V मानलो इस supply voltage है plus हमारा 0.05 हमारा change रहता है इसका square तो आप इसको add up करेंगा 1 plus 0.05 जो V हम लोग consider करेंगे ठीक है 0.05 V हम लोग इसको consider कर सकते हैं तो यह होगा हमारा 21 by यही पर हम लोग लिख लेते हैं यह हो जाएगा हमारा 21 V by 20 ठीक है इसका whole square इसको हम लोग resolve करेंगे 21 का square 441 V इसको simply भी solve कर सकते हैं मैं आपको shortcut method भी बता देता हूँ अपन 400 ठीक तो यह जो होगा हमारा next यह होगा है जो हमारा टॉर्क अपडेड़ेड़ है ठीक है टॉर्क नियू हम लोग से हमारा first टॉर्क है था ठीक है जो हम लोग उसको और वो भी कैसे डिरिकले प्रोपोर्श्चनल था वी स्क्वेर से तो हम लाग जो change हुआ रोटर ट तो इसका अपका आता है 10% solution ठीक है 10% solution है देखिए मतलब क्या होगा कि जो 0.5% से अगर हमारा supply voltage जो change होता है तो इसका square से related करें डिरेकली तो यह हमारा 10% से change हो रहा है ठीक है यह बाद ध्यान में रहें कि जो हमारा rotor torque change होगा वो 10% से change होगा आहो पापका यह question समझ में question question number 7 the maximum temperature permitted for a class A insulation is काफी बार मैंने examination हमारे sessions में आपको यह चीज़े बता ही है कि जो maximum temperature रहता है हमारा class A insulation के लिए वो कितना रहता है तो वो रहता है हमारा 105 degree centigrade option B is question का correct answer है यह आपको लर्ण करने होगे ठीक है यह आपको समझ नहीं होगे तो हमारे instagram page मैंने अल्रड़ी insulation class करक पोस्ट डाल के रखिए सिक्वेंस द्यान मेंने केगा सबसे lowest insulation का temperature रहता है Y का और सबसे highest रहता है C का ऐसा learn कर लिजेगा Y-A-E-B-F-H-C तो पहला रहता है 190 degree centigrade दूसरा 105, 120 degree 120, 130 degree centigrade, 155 degree centigrade 180 degree centigrade for a class H type of insulation और class C type of insulation का temperature sustainability रहता है greater than 180 degree पर उसकी stability रहते हैं 225 degree centigrade तक और उसके materials भी आपको ध्यान में रहते होगे class Y type of insulation सबसे lowest sustaining insulation है जिसका temperature range है 90 degree centigrade तक up to उसमें कौन से हमारे पास क्याता है cotton हो गया, silk हो गया या फिर paper हो गया class C में, mica, ceramic, glass ये हमारे insulations हमारे इसमें included है तो class A type का insulation कितना sustain कर सकते है 105 degree, 105 degree centigrade तक ये send कर सकते हैं ये बात ध्यान में रखने होगे इस type के questions आपको पूछ जा सकते है, different different questions हम लोग इसको distance करते हैं, ठीक है next question हमारा question number 8, two transformer connected in a parallel share the load in the ratio of their KVA ratings, provided their ohmic impedances are, देखी यहा पर दो transformer हमारे connect कर दिया, parallel में, तो वो share करेंगे equal load, ठीक है that means the parallel share, parallel share the load in the ratio of their KVA ratings, ठीक है, according to their KVA rating, it will share their load, that means question में क्या पुछा गया, देखी धांदर समझेगा, दो अगर हमारे पास transformers connected है ठीक है, यह उसको में लोग transfer कह लेते हैं, यह इसका resistance is connected, इसमें, तो शेर करेंगे load according to the KVA ratings, ठीक है, provided their impedances are, तो इसमें उसका जो impedance होना चाहिए, तो वो होना चाहिए, inverse ratio of their rating, इसके जो ratio हो रहना चाहिए, वो उसका ratio हो रहना चाहिए, inverse ratio of their rating, option C is question का correct answer आ जाएगा, ठीक ह of their KVA rating, यह आपको ध्यान में रहना हो कर, that means it is a inverse ratio of their ratings, their omic impedances, यहापे लिखा गया, ठीक है, देखते अभी हमारा next question, question number 9, non-loading heat run test on a transfer number is performed by means of, non-loading heat run test, जो हम लोग transfer number पे perform करते हैं, तो हम लोग आती है, संपनस test, option D, इस question का correct answer आ जाएगा, ठीक है, यह हमारी non-loading heat run test on a transfer किसके लिए रहती है, transformer, और इसको हम लोग क्या कहते है, back to back test, back to back test हम लोग इसको कहते है, regenerative test हम लोग इसको कहते है, और इस case में कितने transformer की requirement रहती है, इसमें हमारे पास 2 transformer की requirement रहती है, इस question में, ठीक है, काफी important है, और यह क्या हम लोग, जब हम लोग perform करते है, back to back test, तो उस case में क्या रहे थे, the amount of power consumed is equal to the iron and copper losses of the two transformer at a full load. यह बात धान में रखने लिए, option D is question का correct answer आ जाएगा. The next question is question number 10, assuming constant transmission efficiency if the voltage is increased n times. अगर हमारे पास constant transmission efficiency है और voltage हम लोग increase करते n times, तो size of conductor कितना लगेगा हमें उस case में धान में रखेगा. वो हो जाएगा हमारा reduce by 1 by n square of the original, option A is question का correct answer आ जाएगा. Option A is question का correct answer आ जाएगा. अगर हम लोग voltage increase करते n times से, तो size of conductor required रहेगी, तो वो हमारे reduce हो जाएगी 1 by n square से, option A is question का correct answer आ जाएगा, काफी important है. Next question है हमारा, question number 11, dialectic strength of a SF6 gas, sulfur hexafluoride gas, जिसको हम लोग कहते हैं, जो हम लोग circuit breaker में यूज़ करते हैं, वो कितनी रहती है, जो dialectic strength रहती है हमारे SF6 gas की, तो वह हमारी 2 से 3 times जादा रहती है than air, जो dialectic strength रहती है, air के उससे 2 से 3 गुना हमारा जादा रहता है SF6 gas का, यह बात अपको ध्यान में रहती है काफी important है, यह सारी चीज़ है, ठीक है, और उसकी जो gases, viscosity वो लो रहती है, और उसका molecular weight है, वो हमारा higher रहता है, यह सारी चीज़ है, ध्यान में रहती है, और यह जो pure sulfur hexafluoride gas जो हमारी inert रहती है, और thermally यह stable gas रहती है, हम लोग इसको use करते हैं, और यह काफी effective रहती है, माना जाता है हमारे circuit breaker के arc quenching medium में हम लोग इसको as a use करते हैं, ठीक है, देखते हैं भी हमारा next question, question number 12, current effect states that under certain condition, the sending in voltage is important है, काफी, इसमें questions के options आपको flick करके बूच जा सकते है, current effect में क्या रहता है, जो हमारा sending in voltage है, वो हमारा less हो जाता है receiving in voltage है, due to lightly loaded condition में, ठीक है, तो उस case में हमें क्या पूच आगा है, sending in voltage हो है, हमारा less हो जाता है receiving in voltage से, option a is question का current answer आजाएगा, next question है हमारा question number 13, resistance switching is normally employed in, resistance switching हम लोग किसमें employee करते हैं, तो हम लोग air blast circuit breaker में use करते हैं, import air blast circuit breaker में हम लोगो इसको use करते हैं, और इसमें आपको ध्यान में रखना हो का, जो value रहती है उसकी R की, ठीक है, जो resistance रहता है उसमें, ठीक है, वो हम लोग किस तरीके से define करते हैं, R will be equals to यह ध्यान में रखेगा, R का value, ठीक है, और जो voltage रहता है, आप यह रहता है, हमारे contact of electrical electrodes पे, जो circuit breaker में हम लोग उसको करते हैं, या फिर हम लोग उसको करते हैं, switching voltage पे, तो वो करते है, वो रहता है, वो रहता है equals to I multiplied by under root of L, यह दोनों भी terms आपको ध्यान में राखना हो किए, ठीक है, इससे related, option D इस The next question is, question number 14, surge impedance of overhead transmission line is normally in the order of, surge impedance हो रहता है, ठीक है, that means, यह surge impedance कहा रहता है, वो हम लोग as an infinite line करके भी इसको represent करते हैं, इसको हम लोग कहते है, surge impedance, ठीक है, तो हमारे, किस के लिए, overhead transmission line के लिए, वो कितना रहता है, वो रहता है, between 300 to 500 ohms का, option C, इस question का, correct answer आजाएगा, overhead line surge impedance के लिए, कितना रहता है, उसका 400 to 600 की बीच में रहता है, और underground line, जो रहती है, हमारे underground cable रहता है, उस case में surge impedance रहता है, 40 से लेके 60 ohms, यह काफी कम रहता है, यह underground के लिए, ध्यान में रहता है, important है, okay, दोनों भी चीज़े मैं आपको बता दी, next question है, question number 15, ठीक है, तो इसमें हमा load can be, तो maximum power कितना रहेगा, load में, हमें question में, पूछा गया, तो maximum power हमारा कब transfer होगा load, जब हमारा RL will be equals to RTH होगा, ठीक है, और maximum power हम लोग किस तरी किस लिखते है, Pmax will be equals to VTH square upon 4RTH, 4RTH, ठीक है, तो हम लोग 7S resistance निकाल लेंगे, ठीक है, across the load terminal, यह जो load terminal के across में, ठीक है, उसके लिए हम लोग independent source को remove करते हैं, यहापर voltage source है, तो उसको हम लोग short circuit कर देंगे, ठीक है, इसको अगर हम लोग short circuit कर देते हैं, तो यहापर 6 ohms और 6 ohms parallel है, तो इसका resistance यहापर 3 ohms का, ठीक है, और इसको हमारा equivalent resistance किया जागा, ठीक है, 6, यहापर 3 ohms और यहापर 2, यह 2 रहेगा, और यहापर नीचे भी 2 रहेगा, ठीक है, तो 2 plus 3 plus 5, 2 plus 3, 5 plus 2 will be 7 ohms, तो RTH का value जाएगा, इस side से कर हम लोग देखते हैं, तो RTH का value आजएगा हमारा 7 ohms, ठीक है, अभी ह इस case में अगर हम लोग इसको open कर देते हैं, RTH का value लिख लेता हो, 7 ohms, correct, तो voltage division rule हमें यहापर apply करना पड़ेगा, तो इस case में अगर हमारा पास, इसको आप यहापर erase कर सकते हो, ठीक है, यहापर अगर हमारा पास VTH हमें measure करना होगा, तो हम लोग voltage division rule लगाएगे, ठीक है, म across निकलना है, इसके across निकलना है, हम लोग निकालना है, कि यह दोनों inactive रहेंगे, इस case में, 2 ohms और 2 ohms, यह directly हमने इस तरीके से समझ लोग कि हापर हम लोग voltage measure करें, इस 6 ohms के across में, तो 6 upon total resistance रहेगा, हमारा 6 और यह 6 का, ठीक है, यह हो जाएगा, 12, तो इसमें इसका correct answer है, 2 प्रूज़ा और यह 5, 5 वोल्ट, आज आगया हमारा VTH, तो Pmax हमारा कितना रहेगा, वो रहेगा हमारा 5 square, VTH square multiply upon 4 multiplied by RTH, 4 multiplied by 7, जो RTH का value, मैं आपको बहता है दा, ठीक है, VTH square upon 4 multiplied by RTH, ठीक है, यह formula धान में रिखिक है, तो इसका correct answer है जाएगा, 890, 2 या फिर 93, okay, option C is question का correct answer है, that means the maximum power in the load can be 893 milliwatt, option C is question का correct answer है, देखते हैं भी हमारा next question, question number 16, question number 16 क्या कह रहा है हमारा पास, what is the composition of the alloy, कंथाल यूज़ दिना, heating element ही न, electrical heating system, देखें, कंथाल जो है, as a heating element करके use होता है, electrical heating system में, तो उसका composition में क्या है, इसमें कौन से कौन से metal से बनाया जाता है, कौन से कौन से, इसके compositions रहते हैं, तो इस case में हमारे पास chromium इसमें रहता है, important factor, important element, aluminum रहते हैं, और iron रहते हैं, option B, इस question का फिर correct answer 30% रहते हैं, aluminum का भी इसमें रहते है, 4 से लेके 7.5% रहते हैं, यह बात अपको ध्यान में रहते हैं, option B, इसका correct answer है, जो canthal use होता है, electrical heating element में, उसका composition रहते हैं, उसमें रहते हैं, chromium, aluminum and iron, ध्यान में रहते हैं, देखें भी हमारा next question, question number 17, a fluorescent tube of a 20 wet has a luminous flux of, देखें हमारे बस फ्लोरसन ट्यूब है, तो उसके समें, उसका luminous flux कितना होगा, यह मैं पूछा गया, luminous flux तो आपको सबसे पहले पता होना चाहिए, यह होता है, it is defined as the energy in the form of light waves, radiated per second from the luminous body, ठीक है, जिसको हम लोग रेप्रेसेंट करते हैं, 5 से, और measure करते हम लोग इसको lumens से, ठीक है, इसका यह unit हो गया, और lamp की efficiency आपको पता होगी, luminous flux, अपॉन रहता है, power input, ठीक है, जिसको हम लोग measure करते है, lumin per watt में, इसको हम लोग measure करते है, lumin per watt में, तो इस case में हमारे पास power rating है, हमारे fluorescent tube का, हुआ 20 watt का, और हमीं यह बात धहान में रखने होगी, जो lamp efficiency रहती है, फ्लोरे से हम लोग रहती हमारे approximately, 40 से लेके 100 lumen per watt की, 40 से लेके 100 lumen per watt की रहती है, तो हमारा luminous flux कितना रहेगा, ठीक है, वो हम लोग simply निकाल पाएंगे, 40 multiplied by, 40 multiplied by 20 से लेके हमारा 100 multiplied by 20, ठीक है, क्योंकि हमारे पास क्या पूचा गया, luminous flux पूचा गया, लुमेस हमें पूचा गया, तो हमारा वाट multiplied by हमारे हमें क्या करना पड़ेगा, ठीक है, जो इसका जो वाटेज है, वो हमें multiply करना पड़ेगा, ठीक है, यह लुमेन पर वाट जो efficiency है, इसे हम लोगों को इसका power input जो है, वो multiply करना पड़ेगा, ठीक है, तो इसका जो luminous flux रहता है, fluorescent tube का, जो white color का रहता ह ठीक है, उसका 40 से लेकि 100 lumens पर वाट का efficiency होता है, तो इसलिए हमने 40 multiplied by 20 किया, से लेकि हमारा 100 multiplied by 20 तक का जो lumens है, वो luminous flux रहेगा, तो हमारा पास 40 multiplied by 20 रहेगा, हमारा 800 से लेकि हमारा 100 multiplied by 20 हो जाएगा, हमारा 2000 lumens, अब इस option में हमारा पास कौन से क्योंस है, 950 lumens है, तो यह यहाँ पर fit हो जाएगा, 950 lumens, यह कोई भी हमारा luminous, एक fluorescent tube रह सकता है, तो option C is question का correct answer, 950 lumens यहाँ पर given है, तो यह हमारा option correct आ जाएगा, आहोब आपको question समझ में है, काफी important है, धेहन से देखिएगा, ठीक है, देखते है भी हमारा next question, question number 18, the cable used for a high voltage application is, high voltage applications के लिए हम लोग कौन सा cable use करते हैं, उस case में हम लोग gas filled cable use करते हैं, ठीक है, पहली बात तो आपको ध्यान में रेखना होगा, जो belted cable रहता है, इसका voltage कितना रहता है, up to 11 kv तक का, दूसरा रहता है हमारा screen cable, screen, SCREE, screen cable है, ठीक है, इसका voltage रहता है, 22 kv voltage rating से ध्यान रहता है, 22 kv से लेके 66 kv तक यह रहता है, screen cable, तो हमारा पास में pressure cable रहता है, third, वो रहता है हमारा पास में beyond 66 kv, यह important है, ध्यान में रहता है, इस case में यह जो high voltage rating के लिए हम लोग gas filled cable use करते हैं, ध्यान में रहता है, option D is question का correct answer आ जाएगा, the next question is question number 19, important है ध्यान में रहता है, voltage regulation and efficiency of 4 transform, दीक हमारा चार transformer given है, इसके voltage regulation भी given है और efficiency भी हमारे पास बताईगी है, तो इसमें से good working condition का transformer हमें धूणना है, आपको तो पता ही होगा, efficiency काफी जदा होनी चाहिए, maximum, तो हमारे पास दो options है इस तरीके से, 97%, 97% efficiency के लिए, अब यहाँ पे जो values given है, 5% regulation है, और यहाँ पे 2% regulation है, तो य यह चीज़ आपको ध्यान में रिखने होंगी, कि regulation हमें सबसे कम चाहिए, और efficiency हमें सबसे ज़्यादा चाहिए, regulation मतलब क्या होता है, कि जो voltage fluctuation रहते है, ठीक है, from no load to high load, उसको लोग कहते, voltage regulation, इसको लोग को इस तरीके से represent करते, यह हो गया हमारा, voltage regulation, जितना कम उतना वो अच्छा रहता है, ठीक है, तो voltage regulation सबसे कम, इस और transformer डीक है, और इसके efficiency भी ज़्यादा है, तो option, C is question का, correct answer आजाएगा, this transformer will have a good working condition, ठीक है, then the next question is, question number 20, the material which is to be electroplated, ठीक है, जो electroplated, मतलब process कह रहते हैं, हम लोग coating चड़ाते हैं, एक surface पर, जो component रहते हैं, जब दूसरे metal की, ठीक है, so that हम लोग उसको decorate कर सके हैं, फिर हम लोग protect कर सके हैं, उस surface को, जैसे की corrosion वगरा होगे हैं, उसके अपर, ठीक है, तो जो हम लोग plate करते हैं, वो dip किया जाते हैं, हमारे electrolyte में, ठीक है, और उसको बनाए जाते हैं as a cathode, तो यह ध्यान में रखेगा, it is connected to the terminal of the cathode, option C is question का, correct answer सरा जाएगा, important है, ध्यान में रखेगा, जो हम लोग dip करते हैं, जिसको हम लोग को coat करना रहते हैं, उसको हम लोग as a cathode करके use करते हैं, ठीक है, ध्यान में रखेगा, next question is question 21, maximum speed variation, 3 phase synchronous motor, 0, simple है, option D is question का, correct answer रहते हैं, ठीक है, synchronous motor बनाए इसे रहते हैं, जो speed variation रहता है, तो व maximum speed variation रहेगा, उसका 0 रहेगा, option D is question का, correct answer रहते हैं, then the next question is, an important question, what is the SCR value of salient pole type of synchronous machine, SCR that means, short circuit ratio कितना है हमारे, salient pole type of synchronous machine के लिए, तो वो हाता है हमारा 9.5 से लेके 1.5 के पेच में, ठीक है, और synchronous condenser का अगर है, synchronous condenser का है, तो हमारा 0.4 है, ठीक है, salient pole, synchronous machine का आता है, हमारा 0.9 से लेके 1.5 के बीच में, और synchronous, देखे, यहापर cylindrical rotor, rotor synchronous machine के लिए रहता है, यह होगा हमारा, cylindrical, ठीक है, हम लोग सबसे पहले देख लेते हैं, 0.2, 0.6 से लेके 0.9 के बीच में, और 0.9 से लेके 1.5 के बीच म तो synchronous condenser यह हो गया, हमारा 0.4, synchronous counter, देखे, salient pole type of synchronous machine के रहते है, 0.9 से लेके 1.5 के बीच में, और यह cylindrical, cylindrical के लिए, cylindrical rotor synchronous machine के लिए रहता है, हमारा 0.6 से लेके 0.9 के बीच में, तीनो भी values धान में रहेंगे, हमें salient pole type of synchronous machine पूछा गया था, जिसका हमारा 0.9 से लेके 1.5 के बीच में, synchronous condenser का पूछा है, तो 0.4 आप यह marker कि आएगा, ठीक है, आई पप पे question समझ में आओगा, देखते हैं हमारा next question, question number 23, super attention cable हम लोग कौन से voltage level पर यूज़ करते हैं, तो super attention cable हम लोग between 22 kv से लेके 33 kv के बीच में यूज़ करते हैं, ठीक है, ओके, that means super attention cable जो हम लोग from 22 kv से लेके 33 kv के बीच में यूज़ करते हैं, उससे दरी किसे low tension, high tension, extra high tension हम लोग कौन से voltage range में यूज़ करते हैं, केबल समलों कौन से इसमें वोल्टेज रेंज के लिए यूज करते हैं यह हमने इस चार्ट में आपको प्रेज़न किया यह आपको अच्छी तरीके से ध्यान में लखना हो कि काफी बार यह एक एक क्वेशन ही आपको सेलेक्शन देलाते हैं इस तरीके से बेसिक्स कुषिन आ आपको moderate level के मिलते हैं यह तो आप लोग doable रहते हैं इसी में आपको काफी सता chances रहते हैं कि आप उसमें accurately solve करा सुको ठीक है यह जो 20 से लेके 30 questions रहते हैं थोड़े moderate level करे रहते हैं और कुछ 10 से लेकी 15 questions हो थोड़े difficult रहते हैं वो आपको selectively solve करना रहता है इस तरीके से आपक ना होते हुए questions को attempt करते हैं तो आपको selection 100% हो जाता है ठीक है अभी हमारा next question question number 24 देखें यह question काफी बार examination में इस तरीके से पूछा गया था शीथ is a binder for insulated conductors together in a multi-core power cables is placed between तो जो शीथ रहती है हमारे वो एक binder रहती है हमारे insulated conductors को bind करने के लिए तो वो किसके बीच में रहती है तो वो रहती है हमारे between insulation and bedding के पीच में option d is question का correct answer है कि यह जो शीथ है ठीक है यह रहती है हमारे between insulation and bedding के बेच में अगर bedding नहीं option में तो armoring भी आपे option आपका select हो जाएगा इसी को समझने के लिए आपको हमारे electric cables का एक important session है एक से दो question आपको हमेशा examination में पूछ जाते है यह पिमेटरों के examination में भी यह पूछ जाएंगे तो इस question को इस session को आपको जाके देखना होगा past 10 minutes के अंदर यह सारे terminalology आपे clear हो जाएगा मैं बहुत detail में इस session आपको specifically electrical cables के topic के पर यह हमने समझा है इसको जाके देखिएगा ठीक है देखते अभी हमारा next question question number 25 which of the following logic gate provides the output as a zero when both inputs are same either या फिर 0 या फिर वो नो ठीक है तो इस case में हम लोगा हमारा XOR gate जो है यह वैले यह इसकी जो truth table है वो true hold करता है ठीक है तो XOR gate का जो symbol रहता है कुछ इस तरीके सा रहता है ठीक है यह हो गया इसका terminal A and B इसका हो गया output Y output का equation कैसा रहता है A X और B यह ध्यान में रखिए का output expression भी काफी बार पूछ जाता है चोटी से जोटी चीज़े आपको पूछ जाते है दो input है मानले हमारा पास A और B 0 0 0 1 1 0 and 1 1 तो हमारा जो output आता है Y वो हमारा किससदा रहता है यह अब दहान में रहता है 0 1 के लिए howardial 1 रहता है what is जिरो के लिए aont0 1 और 1 1 के लिए howardial 0 रहता है तो इस equation को कुछ इस तरीके से भी लिखा जाता है a bar b plus a b bar ठीक है यह बात धान में रिखने की और यह हो गया हमारा xor gate और इसको implement करने के लिए काफी बार पुछा आता है कि कितने nand और norlogic gate implement किये जाएगे realize किये जाएगे ठीक है आपको पता है nand और norlogic वे हमारा universal gate है तो हमारे पास में 4 इसके nand और हमारे पास 5 हमें nor gate की requirement रहती है अगर हमें xor gate को realize करना होगा इन दो gates को मिलाते होगे मतलब अगर हमारे पास 5 nor gate है तो हम लोग इस xor gate को बना पाएंगे और 5 nand gate है instead of xor gate तो हम लोग इसको realize कर सकेंगे ठीक और इसका output expression क्या है a और a xor p और जब इसके दोनों भी input similar है जैसे हमें question में पूछा कि either 0 or 1 है तो यह हमारा output 0 देता है और similarly xnor के case में यहाँ पर 1 हो जाता है और बाग के यहाँ पर 0 हो जाता है यह चीज़े ध्यान में रखने होगे और यह काफी बार पुछ रहता है कि कौन सा gate हम लोग staircase के लिए यूज़ करते है यह स्टेर के स्विच करके यूज़ होते है तो वह होता है हमारा xor gate स्टेर के स्विच करके हम लोग यह यूज़ करते हैं यह सारी चीज़े आपको ध्यान में रखने होगी तो यह थे गाइस कुछ iMPORTANT QUESTIONS FOR YOU UP METRO EXAMINATION NEXT SESSION के लिए मैं QUESTIONS CHोड के जारा हो QUESTIONS कहा है THE PROCESS OF PROVIDING AN OXIDE FILM IS KNOWN AS IS QUESTIONS का correct answer आप में comment box में comment करना होगा आशा करता हूँ आपका आज का SESSION समझ वहाँ हो SESSION को आपकी दोस्तों के साथ SHARE करेगा जो मैंने आपको सिसेनर रेफर के थे राजसांस के लीडिए वह आपको जाकर देखने होके फेह चैनल को देख़त है के लिए यह पर हमारे पर किलिक करके आप Aified Jose के सकते हो हमारे टेलग्राम चैनल जॉइन करने के लिए जो लिंक से tutorials box में provided है So guys for the next time I will see you and have a nice day